सुनो बेटा, थोड़ा सामबार लेकर आओ जी सर एक बात बोलू, उस रुद्रा से तुम्हें दुश्मनी मोल नहीं लेनी चाहिए वो बहुती बड़ा खतरनाक इंसान है जी जै जी, मैं दुनिया में सिर्फ अपने जमीर से ही डरता हूँ उस रुद्रा जी से फाल्टू कुंडों से मैंने ही तरता हूँ खाना खाईए बाबने, अपने, क्या से रहा होगी है अब इस उपर्फूपर हे, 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 कोई दुम्हाँ आप कोई कि, छोड़ो ने, जोड़ो बाफने, हारे बाबने बहात कर दो, भाइड बहात, पहात कि झाले है, उम्में पैचान भी पाइड को नहीं, भाइड, मापकर दो, भाइड, मापकर दो.. पापा के साथ खेलना और रुद्रा के साथ कहलना खतरनाक होता है और जो रुद्रा के साथ खेलता है जढ़ना वाला रुाँता है सांसत गौरी शंकर जी के आशिर्वात से उनके परमभक्त कॉंट्राक्टर रूद्र भैरव जी को इतिहास के प्रसिद्ध नर्सिम्हा स्वामी मंदिर के धर्मादर्शी बना कर उन्हें ये अहदा सौपा है ये क्या हो रहा भाई रिष्टे में तो आप MP के साले हो आपको छोड़के आपके जीजा जी कल क्या हुए नएने लोगों को सर पर बिठा के नचा रहे हैं नचाने दे नचाने दे एक बार मौका मेरे हाथ लग गया न तो उसे मज़ा चापा दूगा आप बैठे बैठे यहां सपने देखिए और वो रुद्रा भाई आपने सपने सच कर रहा है अभी उसका टाइम अच्छा चल रहा है वे भगवान आपके मंदिर की रक्षा के लिए मैं धर्मा धिकारी बनाओ लेकिन मेरी रक्षा की जिम्मेदारी आपकी है दुनिया के साथ जो होता है होने तो लेकिन मेरा कल्यान करना ही पड़ेगा बिखारीयों के हाथों से भीग छिनने वाला बदमाश है तो भगवान तेरा क्या भला करेगा रमेश तुम मुझे श्राबते रहे हैं कैसे दे सकता हूँ भाई एक बात बता कैते हैं मेरे जैसे पापियों का नाश करने के लिए भगवान अवतार लेकर आता है यह सच है क्या वैसे अगर वो आएगा तो फिर कैसे आएगा वो भक्त प्रलाद फिल्म की तेरे खंबा तोड़कर आएगा क्या या फिर उस तरफ से धूल उडाते वे आएगा कहां से आएगा है कोई भगवान नहीं आएगा जानते हो क्यों क्योंकि उसे अच्छी तरह पता है कि अगर वो मुझसे टकराएगा तो मैं उसे भी नहीं छोड़ूंगा चलो चलो कि अग्शी तर सिनस प्रफिति आएगा सिंकर सिंकर चैकर सिंकर चोड़ाई, हाँ चोड़ाई अगर मैं किसी का माडर करता हूँ तो कोई और आकर बचाने की कोशिश करता है और तु मेरे ही सामने किसी को मारने जा रहा है कौन है तू देख भाई मेरे धहरे के परिक्षा मतले क्यों इसे मार रहा था तू यह उसी से पुछो आधातर्जन केला देना भाई है जान किती थी कमला कैसी हो तुम कितने दिन बाद मिली हो तुमसे मेरे पती की नौकरी बैंगलोर में लगी है ना इसलिए वही पर हूँ तुहार है ना इसलिए माई के आई हूँ बहुत दिनों बाद अच्छा किया यह लीजे अरे यह क्या भाया कोई शराफत है या नहीं सड़े केले दे रहे हो सुनो तुम अपना काम करो दूसरे के मामले में धखल मत दो ए तो इमानदारी से काम करो ना तुम्हारे ऐसा करने से क्या भगवान खुश हो जाएंगा तुम्हारा भाशन सुनिक लेने बैठा हूँ मैं धंदा कर रहा हूँ पसंद है तो ले लो नहीं तो चलते बनो यहां से चुप चाब अपने फल वापस लेकर पैसे देदो हमारे किसी और दुकान से ले लेंगे हम पर चोड़ो दीदी इन लोगों की मुह नहीं लगते अरे तो चुप कर ना मंदिर में ऐसे सड़े हुए फल बैसने शरम नहीं आती तो अपना काम करो जाके बगवास मत करो जाओ यहां से लगता है तुम लोगा बहुत खराब टाइम आने वाला है अपना सिंगा आएगा तो एक एक को काट के रख देगा अपनी मा के लिए जान भी कुर्बान कर देने वाला बेटा है तेरे जैसे गीदणों का शिकार करने वाला शेर है वह उसने धूल भी उड़ा दिया तो डस्ट अलर्जी से मर जाएगा शेर आगे आए शिकार के लिए सिंदगी प्यारी है तो भाग जाओ यहां से बैल को आगे से मत छेड़ना धोड़े को पीछे से मत छेड़ना इस सिंगा को किसी भी एंगल से मत छेड़ना समझे क। एईएएएएए precार तो अलर्जाना इसान एक भी आज़ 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 कियां ब्रांकिन तरफ दी tutto सिर्फ है निज आ अला हुर्ट한 को अला करेखर ना भाई मेरी मा को कोई तकलिफते मैं सहन नहीं कर सकता और तुने मेरी मा को धुक्का दिया एक बार जब मैं हत्यार उठा लेता हूं तो किसी को छोड़ता नहीं मैं हम पुरे गाउं वालों को धमकी देते हैं और ये हमें ही धमकी देखकर चला के आखिर ये है कौन बॉडी डेटा चाहिए और बायो डेटा चाहिए चल बायो डाटा ही बता दे ना मैं सिंगा प्यार करने वालों के लिए भग प्रलाद नफरत करने वालों के लिए हिरन कश्यपू उसकी आखे शेर की आखे हैं और उसका हाथ हतोड़ा एक बार लग जाए तो आदमी आस्मान में नजर आता है खुझ से किसी को नहीं छेड़ता वो गलती से छेड़ दिया तो छोड़ता है भी नहीं क्योंकि गुस्सा उसकी कमजोरी और मूच है उसकी ताकत है उस रुद्रा ने मेरी आखों के सामने मेरे पती का कतल कर दिया सर अब आप ही मुझे इंसाफ दिला सकते हैं मैं पिसी महेश बात कर रहा हूँ वो इंजिनियर की बतनी आपके खिलाब कम्पलेंट देने आई है और साथ मेरे उसका भाई आया हुआ है आपने ही मडर किया है ये साबित करने के लिए ये दोनों चुश्मतित कवा काफी है इंस्पेक्टर के F.I.R. बनाने से पहले M.P. से बात करके जल्दी कुछ करो अगर एक बात केस्पोर्ट दक पॉंट किया न तो आपका जेल जाना तो पक्का और छे महीने में बाई इलेक्शन है ऐसे वक्त में जरूरी था क्या रुद्रा गौरी शंकर जी का राइट है ये सभी लोग जानते है इंजिनियर का मडर आपके इशारे पे हुआ है ऐसा सभी लोग बाते कर रहे है ऐसे लोगों का मूँ कैसे बंद करना है ये मैं अच्छी तेरे से चानता अगर भाई के खिलाफ कोई भी जाएगा तो मैं उसे छोड़ोंगा नहीं काट के राक तुम अपने गुस्से को काबू में रखिए आप MLA बनना चाहते हैं कल आप जीत के एसेम्बली में जाएंगे वहाँ पे लोग आपको अच्छा नहीं कहेंगे आप सब को मार डालोगा क्या आपके रिष्टेदार भाई बेहन जितने भी हैं सब आपके पीछे बुराई करेंगे आपकी इन सब पे ध्यान मत दो भाई आपी समझाओ ना रुद्रा को रुद्रा राजनीती और गुंदागर्दी के बेज जमीन अस्मान का फर्क है हाथी के दाथ दिखाने के कुछ और होते हैं तुम्हें हाथी की चाज चलना होगा यह राजनीती है इसके आगे तुम्हें कुछ भी करना हो तो मुझे बता कर करना ठीक है भाई इस बार इंस्पेक्टर से बात करके इंतिजाम करवा देता हूँ ठीक है अगर मेरे बेटी की शादी हो जाएगे तो अकले साल अपनी बहुर को लेकर आपके दर्शन के लिया होगी मा जी मेले में जुआ खिलकर मैं पैसे कमाना चाता था कहां पुजा पर्ट में लिया है ए पकवास बंतर यह मुरत साल भर की बाद ही आता है अगर आज के दिन यहां आकर सच्छे दिल से मनत मांगे तो जिसकी भी शादी नहीं हो रही है साल भर के अंदर उसकी शादी हो जाती है पहले बता देती तो पिछले साली हो जाता माजी चुप कर तो दे बेटा तुम भगवान को हाँ चुड़ो यहीं है वो यह है क्या रहे लड़कियों को गंदी-गंदी मेसेज करता है कॉल करके गंदी-गंदी बाते करता है तु क्या खुद को बहुत बड़ा हीरो समझता है चोड़ना चलते है अगर दुबारा तुने ऐसी गंदी हरकत की न पूरे गषो मालों को इकठा गंगे यह समझ गयाना चल निकल यहां से बड़ा हीरो बनता है ए चल रहे तो कुछ भी बोल सिंगा उस लड़की को देखकर लगता है तुम दोनों की जोड़ी अच्छी लगें एक लगे लिगा है मुझे भी ऐसा ही लग रहा है आगे चलो अरे सिंगा मैंने भगवान से मुकुट चड़ाने की मनत की थी जाकर ले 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 किया वह तो यही है क्या आहां चंपा चमेली चांदनी गुलाब गुल बहार यार पुरी दुकान फुलों का बागीचा लग रहा है यार तो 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 अरे इतनी हिमत की तूने मुझे चेड़ा ए मेरे बेटे को मारेगी तो तुम्हारी इतनी हिमत मेरी फ्रेंड को मेरा सिंगा जोर का जटका धीरे से लगा ऐसी लड़किया रहेंगी तो मीटू का प्रॉबलम नहीं रहेगा है ना सिंगा कहा गया चल यार चलते हैं हाँ चल दो पहर के दो बच्चुके हैं समय पर नहीं खाओगे न तो पेट में गैस होगी आज का इस्पेशल क्या है दाल चावा लाई हो अच्छा और तेरा देशी मुर्गी का साहल पेट भर के खाओंगा आज तुम्हां गंगा वो लड़की ना तर्बूस की तरह एक्टम लाल- वह कोई लड़की है बारुत का गोला बनके सब फ़ेट रही थी ए बख्वास बनकर अ के वही लड़की है थेक थेक बहुत सुंदर है अरे तीदी तुम्हें सही कहाना पहुत अ बहुत सुंदर है बहुत प्यारी लग रही है यह देख प्रूस हालो हमें हम अपने आपको चीर गल समझ रहे हो क्या हातीचे करो क्या हुआ कोई कुछ भी कहे दीदी दोनों की जोड़ी तो उपर से बनके आई है चुप रहो मा सब लोग आम पे पत्थर मारते हैं और तुम चान पे मारने चली हो माता जी वो लड़की को ने जानती है अपने गाव में जो निया इं देख रही थी चाहे तो देख लेना वापस जाते वक्ट न तो मैं उसी तरह कर रही है। अब तो यकीन हो गया ना तुम्हें अरे दिले ही दिल में इसी को याद कर रही है इसलिए ऐसे हिचकी आ रही है पिले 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 माजी वह ऐसे घूरती है ना लगता है अभी यहीं काट के खा जाएगी क्या आप दोनों मिलकर के से चने के जाड़ पे चड़ा रही है इतनी प्यार करने वाली हो तो आके बात करनी चाहिए ना मुझ फेर कर क्यों चले है या हमें शुरू-शुरू में ऐसा ही होता है बेवकूफ आज देखते हुए जा रही है कल आकर बात भी कर लेगी देख लेना अगर आपकी बात सही है तो कल सुबह वा हमारे घर आएगी और सिंगा से बात करेगी क्यों सिंगा सपना देख रही है नहीं आएगी क्या कल आएगी देख लेना माजी किस बात की बेचैनी है मेरी बहु अब तक आई नहीं उसी का इंतिजार कर रहे हूं वह क्यों हमारे घर के पास आएगी तुम्हारी उम्रे ज्यादा हो चुकिये सठी आ गई हो मेरी एक बात सुनले जैसे देरा दोस्त पेवकूफ है ये बात सच है वो लड़की इस घर में आएगी ये भी सच है दे देखो तुम मेरे बारे में जानते नहीं हो लॉक कप में डरवा दूंगी इसके साथ मेरा कोई संबन नहीं है यह ले लाइट लगवाले अरे रुप तो प्यार करने वाली लड़की घर ते काई है तू कहा जा रहा है कॉन और किस से प्यार करता है तुम मेरे बेठे से और ये बात आपको किस ने बताई यही जो सामने कड़ा है अरे कहा चला गया तो मेरी दाड़ी का हेडलाइट तोड़ने वाले तुम हो हाँ महीं हूँ क्या करोगी पैसे दे दिया ना जा के हेडलाइट लगवालो पैसे देने से हिस्साब बराबर हो गया और के चाहिए तुम कुछ मत दिना मैं अरे कितनी फोटा-फोट बात करती है वो बिजली की तरह आई और बिजली की तरह चली गई बहुत सोरसा लगा के गई है माजी अरे बकवास बंकर तू कहां चला गया अरे यह की मूझ छुपा रहा है मुझे अपनी जिन्दगी जिने दो अहां तो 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 आश्रम जाकर सन्यासी बनेगा क्या मैं कुछ भी बन सकता हूं चला आश्रम जलते है तोनों दोस्त पिलकुर एक चैसे है ए वो देखा गई ए कीता मैंने बताया था ना फालतू गैंक यह लोग वही है तो स्रागे में शिकों संगेंगी तू रांगे में तो कैंगों बगा क्या मैं यह वहां करता था लेकिन वहां पे नर्स को सिस्टर बोलना पड़ता था ना इसलिए उसने काम ही चोड़ दिया चल चल जल्डी चल उधर मत थे ख्यार क्यों अगर उनकी तरफ देखोगी तो यह लोग चीपट जाएंगी ऐसे चिल्ले राशिकों को हैंडल करना मैं अच्छे से जानती हूं तुम टेंचन मतलो पैसला कर लिया यार आज से वो मेरी लवर है तेरे को तो देखकर रोटी दाली सूट करेगा अगर बिर्यानी खाया तो लूज मोशन हो जाएगा तुम सभी चाहे कुछ भी कहो अपने गैंग में गीता के लिए सिर्फ मैं ही परफेक्ट हूं क्यों सही है ना आज मेरे आतों पर चुभा चुभा के गुदवाया है दिखां तुम लोगों को यह देख कितने गंदे हो यार तुम लोग अरे कुट्टे कमीने पागल है इस केजपें से हाथ पर लिकर हम सब को बेकू मनाता है हां सभी ध्यान से सुन लो हां गीता तुमारे लिए आइटेम होगी लेकिन मेरी तो मेरी जान है एक मिनट यह देखो यह मेरी लाइफ है यह मेरी वाइफ है आधाहार कार्द से सिर्फ लिक करना ही पाकी है सुपर है इस फोटो में तुम दोनों की बीच में एक छोटा सा बच्चा ख़़ा है ना कौन है वह? यारो मेरी फोटो है बच्पन की और यह हमारा होने वाला बच्चा मेरे जैसा लग रहा है ना अधुर यह लो पकाई बस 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 उठा लो चुनुगा ममा जी बैठी है बैठी है यहां बैठी है संभाल के लेके जाना ममा जी क्या समझा रहे हैं सब ठीक है बैठा आप बिना वज़े के तो कभी आते नहीं है बात क्या बताई है अमोल जाकर कॉफी लेकर आओ लाता हूँ बोलिए ममा सिंगा तेरी शादी को लेकर तेरी माँ बहुत चिंता कर रही है बैठा तुम दीदी की बात को सुनने के लिए तैयार ही नहीं हो कोई भी माँ अपनी बहुको घर में लाना चाहती है तो इसमें कोई गलत तो नहीं है न मामा जी उरे गाउवाले मेरे बाप की बहुत तारीफ करते हैं लेकिन मुझे उनकी शक्ले तक याद नहीं है लोगों के लिए जान गवा कर जब मैं नादान था उससी वक्त वो मुझे छोड़के चले उस दिन से लेकर आज तक मेरी माने कितनी मुश्किलों का सामना किया है मैंने अपने आखों से दिखा है मैं मेरे बाप जैसा ना बनो इसलिए मेरी माँ बहुत कोशिश कर रही है मामा जी लेकिन क्या करूँ मैं ऐसा दाग लगा है कि मिटाने से नहीं मिटे का मुझ पर बीस केस हैं एक या दो नहीं समझे कौन कब आकर मुझे मार देगा मैं खुद नहीं जानता ऐसे लड़के को शादी करनी चाहिए क्या देखो सिंगा जीवन में कल क्या होगा ये कोई भी नहीं बता सकता बेटा अगर रास्ते में काटे हैं तो चलना बंद कर दोगे क्या उस काटे को किनारे करके अपना सफर जारी रखना होगा बेटा मामा जी मुझे शादी वादी नहीं करनी है जिंदेगी बर ऐसे ही रहूंगा मैं मेरी वज़े से कोई लड़की आसु भाई ये मुझे पसंद नहीं है ऐसा नहीं होता सिंगा क्या हुआ मामा उधारी चुकाने की आउकात नहीं पेटी की शादी करने चला है आपका पैसे दे दूँगा भीया आपकी उधारी चुका दूँगा मेरे घर मेर शुकाने चल रहा है भीया आपका पैसा कुछ भी करके चुका दूँगा भीया दया करके मेरे पास उद्धारी जो होती है वो बेटी की जैसी होती है बेटी को जैसे पाल पोस के शादी करते हो उसी तरह बेज का चक्र विर्धी व्याद चुकाना पड़ता है पैसे दे दो वरना इसे लिखा के बसुन करूँगा मैंने अपनी सारी जादात बेज कर आपको पैसा दिया और कितना पैसा दूँ आपको आप क्यों दारी चुकाते हो चुकाते मेरी जिन्दगी खत्म हो जाएगी बस कल इसके शादी कर दूगा फिर मैं आपके पैसे चुका दूगा जब चुकाना तो अपनी बेटी को लेके जाएगे चोड़ दो मुझे प्लीज मुझे चोड़ दो ले ले अपने पैसे कमाल अजान तुन्ने तो अच्छे अच्छे ग्रहकों को पकड़ा है ये तो व्याज हुआ है असल कहां है असल अपना सिंगा हिसाब किताब में विक हो सकता है लेकिन जब वो किसी की पिटाई करता है तो हिसाब नहीं लगाता ये सिंगा कौन है और तो पर जबरदस्ती करना ही मर्दान की समझने वाले तेरे जैसे नामर्द को तेरी आकाद याद दिलाने मैं आ गया है क्या याद प्राइर कि याद कि अजार ? कि अजार ? ऑभ्व…. कि अजार ? कि अजार ? सब लग वहां मारा मारी कर रहे हैं तु यहां के चुपा हुआ है दर लग रहा है क्या सुना में के साथ सेल्पी सिंगा के साथ को यह मत खना बोला था नहीं सुना तुने ना यह सिंगा का राज है यहां आरतों की इज़त करनी होगी अन्नुगाने वाले किसानों की इज़त करनी होगी यहां बोलकर भी औरत की इज़त पर हाठ डाला तो कुछल कर जान ले लूँगा तेरी समझ गया ना जब हुचा एट सुना यहँंगा यह हैं तो होगीष्स अँंए बोला जुकल bene कि आपने दिदी, अखर बैसी को बार दिदी, अखर दिसको बार किया, दिदी अरे, उधर कहा जा रही हो दिदी, चलो यहां से चलो, वो तो राक्षस लग रहा है चलो चलो यहां से चलते हैं PWD Engineer रामा स्वामी की हत्या के मामले को CID Bureau को स्वाफने के लिए रामा स्वामी की पतनी रतना स्वामी ने सरकार से मांगी है थालोर पर नमस्कार बेखें पर मैरे पापा ने उनकी बात नहीं माने इसलिए रुद्रा ने मेरे पापा को माट डाला, कुछ भी हो जाए उसे छोड़ना नहीं सरा, रुद्रा को सजा दिलवाग करें रहूंगा मारने वाला शायद बहुत जल्ब पूर सकता है, लेकिन मिंतप का परिवार इतनी जल्बी नहीं पूर सकता है देखो, कैसे उची आवाज में बात कर रहा हैं, अब इसकी आवाज नहीं होगी भाई है, बन कर दिया उसका नाम रुद्रा है, एम की गौरी शंगर जिका खास आती है, अपने पावर के दम पर इसके इसको भीक करने की पोसिश कर रहा है उनके कसल का चाश्मदीर गवाब नहीं हूँ, मैं नहीं छोड़ूँगा उन्हें, सजाद दिला करी रहूँगा मैं इसको, इसका क्या करोगे? तुबली से वापस आते हैं, इसे भी खत्म करो, खत्म करना ही होगा, हमारे खिलाप आवाज उठाने वाले सब को मार्केट में जिस आदमी को मारा न, वो सही नहीं लग रहा है भाई अपने धंधे में सेंटीमेटर जितना भी सेंटीमेंट नहीं होना चाहिए अगर मैं उसे नहीं मारता तो, वो हमें ही मार डालता ए जंगली, कट करने पर भी बार बार फोन क्यूं करता है, ऐसी कौन सी मुसीबत आ गई थी, राजा कहा है क्या हुआ, कुछ नहीं भाईया, छोटा सा लफला हुआ है, छोटा सा लफला, किसने मारा इसे, भाईया, यह मेरा उसका मेंटर है, आप उसके पीचे मत आओ, टाहिन बीलते ही उसे खत्म कर दोगा खत्म कर दो, चल से चल खत्म कर दो, सुनो, जो फॉर्म में रहता है, उसी की इज़त क्रिकेट में होती है, अच्छे इमेज वालों की सिनेमा में इज़त होती है, और हम जैसों की इज़त, लोगों में डर पैदा करने से होती है, समझ गया ना, दो दिन के लिए बाहर जा खत्म काम हो, तो फोन करना, ठीक है भई या, ध्यान रखना, जानकी देवी, जानकी देवी, आपी का नाम है ना, हाँ, जी सर, मार्केट में जिस आजमी का मर्डन हुआ था, आपने देखा था क्या, जी हाँ सर, वे इचारा, मेरी आखों के सामने उस लड़की का गला काट तिया सर, उसे बिल्कुल भी छोड़ियेगा मत सर, आप कहेंगे तो मैं उसके खिलाख गवाही भी देदूगी, आप दूसरों के लबड़ा में क्यों पढ़ती हो, ऐसा सोचों कि तुमने कुछ देखा ही नहीं, अरे नहीं सर, पता नहीं किसका बीचा था बेचारा, तच बोलोगी तो तुम्हारा भी भई आलोगा, वह बहुत ही खतरनाक है, इस बात को आप किसी और से बिल्कुल भी मत कहना, समझ गई ना, पारगल वरत गवाई देने जाएगी भईया एक चाहे देना, हाँ अरे सुनो भाई, यहाँ जानकी रहती है, उनका घर कहा है, कौन जानकी भाई, भईया जिनका सिंगा नाम का एक बेटा है, बात क्या है मतलब शादी करानी है अरे भाईया, कोई भी चीज खरीदने से पहले उसके बारे में सब कुछ पता कर लेना चाहिए आपको ऐसे में आप लड़के के बारे में बिना कुछ जाने लड़की देने की बाद कैसे कर सकते हैं यह वही सिंगा है ना जो बहुत बड़ा टपरी और निकम्माए पीकर गडर में गिर जाता उसको खुद को पता नहीं होता कही बार तो मैं खुद जाकर उसको घर छोड़कर आया हूँ हाँ क्या? हाँ, इतना ही नहीं भाईया उस सिंगा पर बहुत सारे पुलिस केस चालू है के भगवान अरे ये तो कुछ भी नहीं है टीवी का एकी सेटप बॉक्स होता है लेकिन इसके पुरे गाउं में सेटप बॉक्स है सोच लो बाकी आपकी मरजी जी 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 ऐसे लड़के को अपनी बेटी कैसे देंगे जी आगे पीछे पता करके रिष्टा रूरना चाहिए था ना चलिए मुझे ये रिष्टा नहीं करना मैं तो बच कहा मैं कहरे यूना तुम चलो यहां से चलो आप कहा चारे भाई सहाब आप तो कुछ मत बोलिए उस लड़के ने मुझे सब सच्चा ही बता दी वरना हम तो फस जाते आपने कहा था मैं अच्छा भला है कोई बुरी आदत नहीं उसमें कितना जूट कहा था हमसे आप पर भरुसा करके हम अपनी बेटी की शादी करा देते तो उसकी जिंदेगी तो बरबाद हो जाती नहीं चलो जी मेरी बाट को सुनी हूँ मैं बात नहीं करनी कलेजी को ठंडक मिल गई कितनी मुश्किल से उन लोगों के पैर पकड़कर एक रिष्टा लेकर आई थी तेरे लिए दो मिनिट में उन लोगों को भी भगा दिया तुझसे ही बोल रही हूँ मैं मैंने तुझे कितनी बार बुला है मा मुझे शादी वादी नहीं करनी है मेरे लिए परेशान होने के जरूत नहीं है ठीक है चाले दे सुभ़ बिना कुछ खाये ही घर से आ गया था तुने कुछ खाया क्या तुझे क्या करना है तेरे लिए मैं चकली और लड़ू लेकर आई हूँ खा ले मुझे नहीं खाना खा ले न बेटा तुने खाया क्या मैं बाद में खालेंगी ये लोग खा तु ये खाले मैं बाजार जाके कुछ सामाल ले आदियो ठीक है जा कर रहा है ये लो बस तक छोड़ा आता हूँ चलो ओल डॉन ओल डॉन जाओ मा संभल के तु फुरा खाले ना हाँ ठीक है ठीक है आद जलो जलो रईट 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 क्या हो सिना भया टेंशन में लग रहे हो ऐसी कोई बात नहीं है सिंगा फिर उदास क्यों? क्या हुआ? वो मेरी पत्नी की तब ये ठीक नहीं है हॉस्पिटल ले जाना है दवाई दिलवानी है कि इस हॉस्पिटल में लेके जाओ यही सोच विचार कर रहा था तो तुम्हारे सिट ने पगार नहीं दिया? उसने पगार दिया था सिंगा लेकिन मैंने पी के सब खतम कर दिया क्या सिना भया तुम्हें थोड़ी भी जिम्यदारी नहीं है? अच्छा ठीक है कितने पैसे चाहिए? डॉक्टर की फीज दवाई मिला के चार सु रुपए चाहिए सिंगा चार सु रुपए? अरे सुनो सिंगा तुमने बुला पैसे दो गया और मंदिर में लेके आ गया? यहां मेरे एक बॉस रहते हैं मैं कितना भी पैसा मांगू? मना नहीं करते हैं बहुत बड़े दिलवाले हैं तो फिर थोड़े ज़्यादा ही पैसे मांग लेना अब वापस कर दूँगा इसलिए बोल रहा हूँ फोकट में मिल रहा है ज़्यादा लाचे मत बनो चलो मेरे साथ कहा है मेरी आइटम मिल गई सिंगा इसका क्या करने वाले हो यही है में पैसा दिलवाएगा आओ दिखाता हूँ बगवान तुम मेरा साथ दो के मुझे विश्वास है तुम इस भगपर स्ट्रॉंगली ध्यान दे रहा है यह तो चोरी कर रहा है पकड़े दे तो जूते पड़ेंगे अरे रे पापी भगवान के पैसा चुराएगा सिमा भईया पहली बॉनी सो रुपे की है कहा गए सिना भईया सिना भईया पैसे नहीं चाहिए रुको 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 भगवान इस बार थोड़े बड़े आशिर्वात दे दीजे सिना भईया बहुत किस्मत वाले हो तुम पाज सो और सो छे सो रुपे ये लो भई भगवान का पैसा नहीं चाहिए भगवान के बगल में लक्षमी जी बैठी तो उन्हें पैसे की क्या जूरूत है ये लो और अपनी पत्नी को हस्पिटल में भर्ती करो अरे नहीं नहीं भगवान का पैसा लूँगा तो हाथ में लकवा मार जाएगा तुम्हें लकवा क्यो मारेगा मुझे मारेगा पैसा मैंने चुराया है तुम मेरे बारे में इतना ज्यादा मत सोचो मुसीबत में काम ना है तो वो कोई पैसा है सिर्फ कागज है जब मेरे पास पैसे आ जाएंगे तो दान पेटी में डाल कर मैं माफ ही माँगूँगा माफ कर देंगे मुझे अगर मुझे तकलिफ देने होगे कश्ट देने होगे तो मुझे दे देंगे न लेकिन मैं अपनी आखों के सामने किसी भी औरत को तकलिफ में नहीं देख सकता ले लो सिनावी चलो माबा मुझे आपके ये सुन्दर चेरे पर उदासी मेरी आखों से देखी नहीं जा रही है अब इदर दर की बात छोड़िये मुद्दे बाइए कुछ पी नहीं भांजे ये लड़किया में देखका रहसे तो क्या समझना चाहिए पागल समझना चाहिए चुपकर यार ए भरत तू बताने यार मामा लड़कियों के हसी में दो तरकी फ्रैटीज होती है चुप बैठ यार तू बोल बोलू आखों से स्कैन करके अपने दिल को जूम करके दोनों को मिक्स औरके अगर अंदर यांदर हसे तो तो समझ लेना तुमसे प्यार करती है मामा अब दूसरी हसी तुमारा चाहरा देखकर ही ही करके हसेगी तो तो अंदर यांदर आपको जोकर समझ रहे होगे मामा अब इन दोनों में से हमारी मामी कौन सी है तुने पहले बताया था ना, आंखों से स्कैन करके, दिल को जूम करके, ऐसे देखकर हसाता उसने इसका मतलब तो 100% लव ही है ऐसी बात है, इस थोड़े पर भी लड़की पठेगी क्या? क्या मामा कैसी बात करते हो, आप जैसे अंकल से लड़की कैसे पढ़ सकती है? मैं तो कुछ और ही समझ रहा था लव को चाहिए, फिलिंग मामा, एक बर बोल के दिखाईए अरे ऐसे बोलो मामा सर, पेंडिंग पेमेंट के लिए एक कॉंट्रेक्टर बाहर खड़ा है कॉंट्रेक्टर का नाम क्या है? रूद्रमूर्थी नाम है सर रूद्रमूर्थी आप ही है क्या? यह है सर यह लीजिए रंगा स्वामी जी इंसर रेजिस्टर में सायन करवा कर एक अनौलिजमेंट दे कर भेजिए बहुत धन्यवाद सर आपका गिफ्ट सर आपके घर पहुंच जाएगा गिफ्ट कौन सा गिफ्ट? मुझे गिफ्ट की जरूरत नहीं है रंगा स्वामी जी आपको जरूरत है तो ले लीजिए मुझे कोई अतराज नहीं मुझे भी जरूरत नहीं है सर मैं धी इमानदार हूँ आप बहुत अच्छे इंसा अगर मुझे से कभी कोई जरूरत पड़े तो बोल दीजिए मुझे बहुत खुशी है अब सर एक मिनट हलो बाई वो आदमी सामने ही बैठा हुआ है अब जल्दी आजाओ नहीं रे सिंगा अमोल लोग कहते हैं महेंगाई बढ़ गई है और बार देखो कैसा हॉस्फूल है ए सिंगा सियार को रंग दो तो शेर नहीं बन जाता यार उसी तरह से यह लोग है चाहे कुछ भी हो जाए शराब पिना नहीं चोड़ सकते कभी भी पिना बहुत हो गया तिरा चल ले जाए इसे चुप चुप निकलने तो दूंगा एक सिंगा मैं माल लेकर आता हूं ठीक है लेक्या अरे रुमाल रखकी क्यों जा रहा है कोई आकर बैट गया तो अपना रुमाल उठाले हाँ उठाले अब ये तेरी सीट है तुझे तो मारने के बाद भी अफ्सोस नहीं होगा यहां तो सब वाउस बूलो गया है यहां किस ते थुका मैं तो हर गंदी जगा बैट जाता हूं फिर यहां बैटने में क्या पुरा ही है हर्लो मिस्टर वो चेर हमारी है अब बच्चे हैं अंडे का ओमलेट का उमलेट बना सकते हैं वो भी ऐसा ही है मैं अक बार यहां बैठ गया तो यह सीट मेरी हो गई अगर मैक तेरे गोद में बैट उड़orta थे तू मेरा ओजाएगा Lex अभव हो बैटा है एक जिगन प्राई और एक पोटा प्राई लेके आओ बंग भली भी लेके आना ठीक है यह मेरी मियर है पानी को शराब बना सकते हैं शराब को पानी बना सकते हैं क्या नाइ उसी तरह इस टेबल पर जिसकी भी शराब हो वो हमारी हो जाती है यहां कोई नहीं पुछेगा सही का ना चोटू आप गरेक बोल रो जिंगा दारो पे तुमारा चकना पे तुमारा पीने वाला हम लोग भी लाएगा तुमारा यहां मेरे साबरे नोटेंगी करता है तेरी दोप्रे लाएश यहां चोटू को मारने के राइट सिर्क मेरे पास है इसलिए कि यह मेरा प्यारा चोटू है अरे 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 नहीं म्रोना मुत मेरे यार अगर मेरे अलावा कोई इस पर हाथ उटाने की कोशिश करेगा ना तो अवे हमसे पंगा लेता है धमकी देता है हमें नहीं थोड़ा चल्ट निकल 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 यहां से चल्ट नाट निकल यहां से उस दिन मंदिर में मैंने इसी को देखा था ना यही है भाई मेरे सौरे की यह कराय पर पानी फिर दिया क्या बात है यार हिंदी फिल्मों के हीरो की तरह हाथ में गुलाब लेकर घुम रहे हैं कुछ नहीं यार गीता को गुलाब देकर प्रपूस करने की सोच रहा हूं अजय को पूचके कोई मसाला पीशता है क्या यह गलत बात हमसब फ्रेंड्स है ना बता देता तो हम सब मिलके देते हैं लड़की को शेर नहीं कर सकता तुम लोग करो नदी के किनारे बैठ कर उसकी गहराई के बारे में सोचकर क्या फायता पानी में कूद होगे तब ही पता चलेगा कि गहराई कितनी है पाने में कूद कर डूब के मर जाना चाहिए अरे यार लड़की को हस्ते देखकर ग्रिटिंग नहीं देना चाहिए वह किस फिलिंग में हसी अब उस हसी पे रिसर्च करके कुछ ना कुछ दिमाग लगाना ही पड़ेगा सुन भरत यह लव लेटर का रिसर्च से क्या ले रहे किया यह मैं से उतावला क्यों हो जाता है वैट पैठ लब हम सब साइंटिस्ट करके पता लगाने के बाद जानवरों पर परिक्ष करते हैं आप हमें एक बकरा चाहिए जो गीता को लव लेटर दे सके अब देखना है कि वो लेटर लेगी चपल से मारेगी टेस्ट करते हैं लेकिन मैं क्या कहता हूँ अचानक से हलाल करने के लिए हमें कोई बख्रा कहां से निलेगा यार उसके लिए तीलिए वो मनना चाहिए नहीं मंनेगा लेक्त लिना उन मशाज करें आखेंर अ पहले वादा करो पहले क्या ऊछिश नहीं है सिंपल मेंटर मैं तुम्हें लड़की को देना है एक लाफा दुगा ना तो चक्कर खाके नीचे गिर जाएगा किसके सामने बात कर रहा है समझ में आ रहा है तुझे किसी का मर्डर करना है तो बोल अभी कर देता हूं यह सब मेरे लिए आसान है लेकिन लड़कियों के पिछ शर्थ हार जाएगा इसलिए मैं थोड़ा सोच रहा है तुम कौन हो कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो तुझे कोई भी टाच नहीं कर पाएगा समझा यह वादा है मेरा तुस्ते चोड़ दूंगा क्या बोला ना तुम लोग नहीं चोड़ेंगा तुम कौन हो सिंगा तुम से टक्राने वोला चूर चूर हो जाएगा पर तुम्हें कुछ नहीं इस सब्काम यह यहलो देकर मैर है लूंधे रॉड़िए पृटल बनो गये यह प्यर्टत को नैयुकर बनो गये अब पहसे तुम्हारे आतमसे ऑधा लोग लेलो क्या आया अरे जाना जाना आमनों आपने चाव लिस्याँ उने सरे उकाव लिस्याँ अरे नुक तोजो मा जाऊना जाऊ गुरू इता आरे जाऊना जाऊ और भाग जहाद हो ना होता है तो जो प्लीबाग प्लीबाग निकल पहां, पचास रुपए तो क्या, पांक पैसे भी नहीं दूँगी तुझे, क्या समझ रही है तू, हां, तू पीने का पैसा नहीं देगी, तुम्हें पीना छोड़ दूँगा क्या, एक बात याद रख, शरावियो के, बहुत दोस्त होते हैं, जल जा, काम कर अपना, जाता है कि दू, यह से क्या है याद, अरे छोड़ याद, यह तो रोज का नाटक है, यह बता तू कैसे आई है, यह देखो, सिंगा ने मुझे लव लटर दिया है, क्या, मजाग मत कर याद, मैं मजाग क्यूं करूंगी याद, चाहे तो खुदी अगर रुख जाता ना, तो मैं सबक सिखा देती उसको, मोड़ के देखा तो भाई से फरार हो गया, तू गलत समझ लिए याद, मेरे सिंगा भाया ऐसे नहीं है, उन्हें प्यार हो जाए, उनकी शादी हो जाए, इसलिए उनकी माने मन्नत मांगी थी, उन्होंने कोई भी मन दे नहीं छोड़ा, लेकिन सिंगा भाया, किसी भी लड़की की तरफ आँख उठा के भी नहीं देखते, उन्हें शादी और प्यार से अलर्जी है यार, अच्छा यार, तुम्हारा ये सिंगा भाया श्री राम चंद्र ही क्यों ना हो, तो क्या मुझे लव लटर देगा, गीता, मेरे सिंगा भाया का दीर बहुत मासूं है यार, लगता है कोई उनकी इस कमजोरी का गलत इस्तिमाल कर रहा है, ये कोई साजिश है, मुझे तो उस भरत के तपूरी गैंग पे शक हो रहा है, तुम्हें अभी भी डाउट है, तो तुम सिंगा भाया के सामने जाके ख इसने मुझे मुड़के भी नहीं देखा, मैंने इसको गलत समझ लिया, अहे यार, लगता है हमारा एक्स्पिरिमेंट सक्सेंस हो आप, ऐसी फाल तु लवलेटर पढ़ने के बाद भी, सिंगा को जूतिया नहीं मिली, मतलब हिम्मत से आगे बढ़तक से, ज़नमाल, ज़नम समझ को गया है, इसमें जिसका नाम नहीं निकलेगा वो नाराज नहीं होगा, सेलेक्ट होने वाले को छोड़ के बाखी लोग के लिए घीता भावे के सब्सक्राकों होगी, समझ गया ना, इसमें जिनी मेरे जीवन की संगीत है, चुपड़ जा, भरतोरवी इता, हम दोनों तेरी सुरत देखे कौन पटेगी हां तू पटाका है जो जलाते ही फुस हो जाता है तू पटाका नहीं खुक्का है फटने के लिए बारी दोना चाहिए बैड़ जा भरत वो सब छोड़ना यार सुन पहले चिठी कौन उठाएगा बता अरे बेचारा तुम क्यों अधना टेंशन ले रहे हो तुम्हारे लिए मैं चिठी उठाओ क्या है जल्दी जल्दी आओ किसीना कुछ कर लिया है जल्दी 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 पपी पपी जल्दी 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 चलो उठाओ संभर के पपी पपी सिंगा जल्दी पतनी को खुश कहीं रख सकते तो चादी क्यों कि तेरे जैसे शराबी और मेरे जैसे गुंडे से शादी करके और तों का जीवन नर्ख हो जाता है अमोल जाकर मां से पैसे लेकर आओ आंटी आपने ऐसा क्यों किया शराबी पती के साथ इतने सालों से दुख उठाते उठाते थाख चुकी हूँ मैं और यह है कि सुधरना ही नहीं चाहता बैटी और मेरी बेडी नी किसी नाला है लड़के से प्यार करती है क्यों दीदी गल्ती करने वाले को सजा ना दे कर अपने आपको सजा दोगी तो इन लोगों का क्या होगा ये लो लक्षमी जाके बिल भर के आओ सीना वहिया तुमारे साथ जीने से तो अच्छा है कि इनोंने मरने का फैसला किया तुम उसी वक्त मर गए थे जिस वक्त इनोंने ये कदम उठाए तुम कितने भी पैसे कमालो लेकिन संसार चलाने के लिए एक औरत का होना ज़रूरी है समाज में उनहीं की बतौलत हम सर उठाकर जीते हैं पत्नी घर है तो पती हुनियाद है औरत की इज़त करना सिख लो समझ गये सुधर जाओ चलता हूँ मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ वो जो लेटर दिया था मेरा नहीं था वो मुझे पता है लेकिन मैं कुछ और बात करने आई हूँ क्या है वो मैं मा मैं लग कर दो कि अरुगा कि सुछ अरुगा कि जुटा कि अरुगा रखे कि अरुगा सुछ लगा साथट। खर व्याघक आभा हे जो कर दो हुआह कुछHold एंध रहते इस ध्री नॉट्यी अ, उत्वा लूरत। ग्हा, जदब देहागा हा करता है अमोरी, माची, माची, माची एड़ singल, जी एड़ा क्या हाव़ जिए, है एड़ा सिंगा कहा है देखिए माजी कंडिशन बहुत नाजूप है फून बहुत बहुत बहँ चुका है जल से जल बड़े हॉस्पिटल में लेके जाईए खर्स थोड़ा ज्यादा हो सकता है अगर आप लेट करेंगी तो मरीज की जान को खत्रा है डॉक्टर सब गंगा तुम उसी के साथ रहना अमोल तुम भी यही नहीं हो बेटा मैं आती हूँ आप यही आई आप एक मिनट मेरे साथ आए तुम यही पर बेट करो उस दिन दूसरों की मदद के लिए पैसे लेकर गया था आज हमारी मदब कौन करेंगा बदब कौन करेंगा हमारी मदब क्या बात है बैए नमस्कर भाई साब मेरे बेटे के नाम पर बैंक में पैसा रखा है एक महीने में पैसे मिल चाहेंगे चाहे तो बांड देख लीजी बहुत पिछल में है मुझे पैसों की सक्त सरूरत है ये बांड पेपर रख के मैं तो पैसे नहीं दे पाऊंगा किसी और से पूछ के देख लो देखिए मुझे कुछ नहीं होगा इस बांड पेपर पे मैं पैसा कैसे दे सकता हूँ कहीं और देख लो कि राचा भाईया देदी सेंगा कैसा है क्यों रो रही हो किसी बड़े अस्पतार ले जाना होगा ऐसा रोक्टर ने का है लाग और रुपे घर्च हो जाएंगे भाईया अब आपको इमुझ करना होगा देदी दसपी सेजार की बात होती तो कैसे भी मैलेज कर देता है लेकिन ये लाग और रुपे कहां से लेकर आऊँगा किसी से उड़ारी तो दिल बात हो मैं बहुत आस लेकरा है कुछू दिदी पहले तुम अठों दिदी अगरे कुछ गिर्वी रखे इतना रुपया कोई भी नहीं देगा दी अब क्या करूं मैं तुम्हारे पास घर के कागज़ात है ना आप गर पर हैं, लेकर आओं किया, आप यही रुकिया, मैं लेकर आती हूँ, मैं अभी आती हूँ, मना कर देना चाहिए था ना, बड़ी दया आ रही है उस पर, वो मेरी बहन है और मैं उसकी मदद जरूर करूँगा, बड़ी आईए समझाने के लिए, अंदर जाए काम कर, तुम जेवर हैं भीया, कहीं गिरवी रखवा कर पैसे दिलवा दीजे ना, यह जेवर मेरे हैं अंकल, मैं अपनी मर्जी से दे रही हूँ, जेवा के लिए पैसे चाहिए, अहां भीया, हम गिरवी रखने गय थे तो लोग शक कर रहे हैं, इसे लिए ये काम आप करवा दे तो डौन बड़ी मामा, मेरे पास एक अस्र है, वो छोड़ूंगा तो सब ठीक हो जाएगा, पता नहीं कितने पछोड के बरबाद क्या होगा, हैं, यह क्या कर रहा है है, यह नागी डांस कर रहा है मामा, है, अठी डे डे डे, ठी डे, फ्रेंस, मोनिंग वोक कर रहे हो, अबे कर रहा था उससे पहले पहले सुसु कर रहा था बंदर क्यों अब नवस्ते जोगिल कर रही हो क्या था नैशनल लेवल पर सिल्लैक्ट हुए है इसलिए सब को रेइनिग दे रही हूं कॉशनलेशन मेडम कॉशनलेशन आपके जलसे टीजर चाहिए आपने देश को प्राथ फ्यू मेडम को यह हुँ आपको पता है इसने आप से पहले कहां कहां तचκ किया तहल ना माम में हने यह में हाथ बहुत लगी है मेडम अथ से आपकी तक्दिर खोल गई संब iron और क्या-क्या देखना हो गए इनाखों से चले हैं से आया राजा भाया अरे देदी आओ देदी आओ यहां बैटो कोई बात नहीं में यहीं जाती हो देदी के लिए कुछ खाने को लेकि आओ अच्छा अच्छा सिंगा कैसा है अब पहले से काफी बैतर है तुमारा आशिरव आशिरवाद है उसे कुछ नहीं होगा वो शेयर है और शेयर की तरह रहेगा मेरे आशिरवाद से बड़े तो आप हैं चिन्होंने मुसीबत में हमारी मदद की मैं कैसे बूल सकती हूं भाया देदी वो ऐसा हुआ कि जब तक मैं सिद्धा हूँ तब तक तुमारे इस उपक कर मैने तुमें पैसे दिये थे तुमने जो घर के कागस दिये थे ना वह मेरे पास ही रखें आरे कितनी अची नमस्ते सर नमस्कार बहन जी आप मेरा नाम जानकी है क्या बात है यह यह पैसे लीजिए आप यह पैसे मुझे क्यों दे रही हो मेरा बेटा जब जिन्दगी और मौद के बीच लड़ रहा था तब जेवर गिल्बी रखकर आपकी बेटी ने हमारी मदद की थी अगर उस वाद इन्होंने आकर मदद ना की होती है तो आज मेरा बेटा जिन्दग नहीं होता सा किसी देवी की तरह आकर मदद की हमारी इले लोगे जी, हमेशा खुश रहो, चलते हूं साहब, चलते हूं पचाटे हूं सार फोन बज रहा है साहब अभी भीजी है, थोड़ी देर बाद कॉल कीजिए सर, क्या हुआ सर, क्या सोच रहे हैं, कोई दिक्कत है क्या सर, ज्यादा मत सोचिये सर, अगर रोदरा भाई चाहेंगे न, तो आपका काम पक्का हो जाएगा क्या बात है, आप इतनी दूर चलकर आए भाई, सर को दूसरी जगा ट्रांसफर चाहिए किस गाउं में, मैसूर के अगल बगल में कोई भी गाउं चलेगा सर अरे अगल बगल में क्यों, मैसूर में ही करवा दूँगा आप मुझसे मदद मांग रहे हैं, यह मेरा सवभाग्य है सर, काम थोड़ा जल्दी हो जायाका तो बहतर होगा अरे बहुत जल्द करवा दूँगा, ठीक है ना? बहुत उपकार आपका, ठेंक्यू सर नमस्ते चलता हूं भाई साहाब को जल्दी छोड़कर आ जाना ठीक है भाई क्या हुआ भाई? कुछ सोच रहे हैं क्या? पता नहीं क्यों मुझे कहीं से जल्ने की बू आ रही है भाई, साहब को छोड़कर आ गया क्या बात थी? क्या रंगा स्वामी तु सब को छोड़कर ट्रांसफर का केस लेकर आ गया? क्या हुआ भाई? काम नहीं होगा क्या? अगर मंत्री जी को सिर्फ एक फोन कर दूँगा तो वो चुटकी बजाकर मेरा काम कर देंगे लेकिन यहां समस्या कुछ और है अगर यह जाएगा तो उस जगे पर कोई और ऑफिसर आ जाएगा उसके साथ मैं कैसे डील करूँगा? आने वाला अगर इमानदार होगा तो भौकेगा और अगर घूस खाने वाला होगा तो वो घूस खोर जोक की तरह मेरा खून चूसेगा लेकिन यह तो बिलकुल गाय है आगे जाने पर कुछ बोलेगा नहीं और पीछे जाने पर लात भी नहीं मारेगा इसके जाने से तो हमारा ही नुकसान होगा सही कह रहे हैं भाई मैंने उस एंगल से सोचा ही नहीं था इसलिए तो तुम वहाँ हो और मैं यहाँ पर हो अब क्या करें भाई इतने दिनों के बाद ये ट्रांसफर की बात कर रहा है बतलब जरूर कुछ कर दो सिंगा मैं हूँ तेरा बाई रुद्रा कौन है अरे उस दिर नरसिम बगवान के बंदर में मिला था ना MP का चला इस्टेशी टर्म वही है तो अपनी जात वाले हैं लफडे के लिए बिना बुलाए जाते हैं ये तो इन्विटेशन देकर बुला रहा है तो कैसे मना कर सकता हूँ चल जाकर मिलकर आ जाते हैं चलो रहे ये जमीन हमारे पूरवजो की है बेटा ये जमीन मैं तुमको नहीं बेच सकता हूँ एई मरने के बाद जमीन साथ में ले जाएगा क्या ठेक है तो एक काम कर मुझे ही अपना बेटा समझ कर थोड़े बहुत पैसे लेकर ये जमीन मेरे नाम करके तीर्थी आतरा पर निकल जाए तीकिट मैं बुक करवा दूँगा अरे अमोल रुद्रा को तो बहुत बड़ा शूटर बताया था ये देखो एक बुड़े के सामने खड़े होकर खाली रोब मार रहा है तुम मुझसे क्यों मिलना चाहते थे सेलफी खिचवानी है क्या थोबड़ा अगर अच्छा है तो तु अपने आपको फिल्म का हीरो मत समाज क्या रहे आजकल तु इंजिनियर की बेटी के साथ घूम रहा है तुम मेरी बात कर रहा है मैं तो किसी के साथ भी घूम सकता हूँ पर तेरी क्यों जल रही है किसके सामने तुम क्या बात कर रहे हो काट के रख देंगे काले बालू तलवार इसकी जागीर है काटने में इसका वर्ल्ड रिकॉर्ड है तेरे को दिखाऊं क्या बस इशारा करो भाई इस खटमल को मैं यही मसल देता हूँ दोनों मिलकर यह नॉटंक की कर रहे हो क्या तुम एक एक की बाट लगा दूगा मैं चलो जाओ मैं बात कर रहा हूँ न तुम एरा क्या उखाड लेगा चलो जाओ तुम एखाड़िषन नचित का दुम नचित की का रहा हूँ इस इस चुम एक से रहा हूँ धूँ फशिता हूँ तुम एका रहुँ प्या भाट रहा हूँ इस बच्शन चनेनने लेगा चनेनने गैता हूँ शक्र घचे र हुआओ कर दो जट गर मुला फलन अलन वो लंग घ्रे लिए भुल एए डरा के दमका के अपनी बात मनवाना चाहता था मुझे सरकस का शेर समझ रखा है क्या खुले हम शिकार करने वाला जंगल का शेर हूँ मैं तेरा ये हाल किया मैंने जिसने भेजा उसका क्या होगा सोच ले जरा जूस पीरे हो क्या पीजे पीजे सर रुद्रा से मिलने गए थे क्या नहीं तो बैट जाए सर ज्यादा शराफत दिखाने के जरुवत नहीं है अरे तुम हो कॉन मा जी मा बहन की मैं बहुत इज़त करता हूँ आपके पती ने मुझे मारने के लिए गुंडे भेजे थे अहाँ नहीं बैटा ऐसा कुछ नहीं सर बात मत कीजिए सर आप मेरे बारे में आप नहीं जानते जहां मेरी गलती होती है मैं सर जुका कर खड़ा हो जाता हूँ खाली फुकट बदनाम किया ना तो मैं चीर कर रख देता हूँ अब क्या करोगे आपकी बेटी से प्यार करूँगा तो प्राब्लम होगा ना शादी कर लूँगा तो आपकी बेटी का पती तो मैं ही बनूँगा जो भी करना ही कर दो माजी माजी परा सिंगा भया शादी के लिए तयार हो गया है क्या कह रही है तू सच पर उसने ऐसे कहा क्या हाँ माजी मैं शादी करूँगा तो आपकी बेटी से ही करूँगा जो करना है कर लेना ऐसा घीता की बाब को चैलेंज कर दिया आप तो मेरी इच्छा पूरी हो नी जाएगी, तिरिकुल अपने पिताजी की तरह रहा, एकनी खुशी हो रही है कि सम्हाल नहीं सम्हाले, तो रूखा रूख, मैं अभी आई आपने मेरी इच्छा पूरी कर दी भगवाल, मैंने जैसा वाधा किया था, अपनी बहु बेटे के साथ, आपके दर्शन के लिए होगी आपने पूरी जिंदगी दूसरों के बारे में ही सुचा, अपनी जानी दूसरों के लिए ही दी हमारा बेटा कभी शादी नहीं करेगा यह सोचकर घबरा देई थी, पर नहीं, वो शादी करेगा, और एक खुश्छाल जिंदगी बिताएगा यह बात गंगा को जाकर बताती हूँ, आत्मी बगवार लक्ष्मी, तुम यहीं रुको, मैं गंगा के इगा जाकर आती हूँ, उसे यह खुशकमी जो देनी है, ठीके बाजी गंगा, ए गंगा, गंगा, क्या हुआ, बड़े खुश नजर आ रही हूँ दीदी, सिंगा शादी के लिए तयार हो गया है, ओरे दीदी, आखे भगवान ने तुम्हारी सुन ही ली, और एक बात बताओ तुम्हें, उसके घर जाकर, उसके बाप के सामने ही, तुम्हारी ब चला कराएंगे, इतनी सी बात है ना, चलो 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 चलो, तेरा नाम सुनके पूरा गाउं हील जाता था, पुलिस से लेकर पॉलिटिशन तक, सभी घुलामों की तरह हाथ जोड़कर तुम्हारे सामने सलाम किया करते थे, और वो चिलर सब के सामने तुमको पीट-पी पिल्ली साइलेंट रहेगी ना, तो चुहा भी उसे ललकारता है, ठाल तु बेकार लड़के भी हम पे सीटी मार-मार के हस रहे हैं भाई, आइटम, आइटम समझ रहे हैं भाई तुमको रुद्रा, रुद्रा, बसकर रहे हैं, तुम किसी और का गुसा किसी और पर क्यों उतार रहे हो जो हुआ सो हुआ, आगे सब मैं संभाल लूँगा, बाहर से लड़कों को बलाओ, और सैलिंग भी खत्म खाल लूँगा जिसने मुझे सब के सामने मारा, अगर उसे मैं खत्म नहीं करूँगा तो लोग ना मर्ज समझेंगे उसी गाओं में, उसी के लोगों के सामने मैं उस सिंगा को मारने के बाद, अपनी मुझों पर दा होतूँगा आप जा सकते हैं मुझे कहीं से पता चला है कि, सिंगा आपकी बात की बहुत इज़्जत करता है, इसलिए मैं आपके पास आया हूँ एकदम करेक्ट पता चला है, वो सिंगा मेरा नाम सुनते ही कांप जाता है, वसे आपको खून से ढर तो नहीं लगता ना नहीं भाई, क्यों? मैं मारूँगा तुसको सर्चते खून निकलेगा, देख करा ब्योश मतो ना देखो बाई, ऐसा मत करो बाई, मैंने रुद्रा को कुछ नी बताया, ये बाद जाके सिंगा को बता देना ए जाना बाई, जाना यासे, मैं सिंगा को उपदेश देनोला को टीचर लग रहा हूँ क्या? फाइटर रूम है मुझे जब गुस्सा है गना तो आप मुझे रोकना नहीं, अगर मुझे पकड़ो गना तो गिर जाओगे अरे भगवार में क्या करूँ, सिंगा, सिंगा क्या हुआ, ऐसे दोड़के क्यो आया? मा की भगवार ने सुन लिया, सिंगा, उन्हें बहुत बड़ी खुशी मिली है क्या बात कर रहा है? तू तो बड़ा बोला है, गीता से शादी करूँगा ऐसा चैलेंज करके आया ना? मा ने मुझे सब कुछ बता दिया अच्छा, ये बात है, हमारे साथ चाल चलेगा तो हम कैसे चुप बैठेंगे इसलिए इंजिनियर को, मैंने भी एग होल दे दी तो तुम गीता से लव नहीं करते हो, क्या? लव? लव नहीं सिंगा, लव बक्वास बंद कर यार, अगर मैंने उस लड़की से शादी कर ली, तो उससे बड़ा धोका और कुछ नहीं होगा क्या? क्या? तु लक्ष्मी से प्यार करता है, ये पता चलते ही, उसकी मा ने जहर पी लिया था, भूल गया क्या? देखिया है, वो अच्छे लोग है, किसी को तकलिफ नहीं देते, वो लोग खुश हैं, ऐसे समय में उन्हें तकलिफ देना, कौनसा इंसाफ होगा बोल? किदर आँ? ए, कहां लेके जा रहा है? आब ये पता चल जाएगा, चलब अरे, कहां लेके जा रहे हैं मुझे? देख माजी, माजी देख मा तेरे लिए क्या कर रही है, देख नमस्ते पंड़िची ए, सरकार ने करीबों को राशन देना शुरू कर दिया, फिर भी तुम लोगों को भीग मांगने में शरम नहीं आती है चले आते हैं मुझे उठाके माफ करिए पंड़िची आप गलत समझ रहे हैं, मैं भेखारी नहीं हूँ मेरा बेटा शादी के लिए मान चाहेगा, तो मैं भीख्षा मांगकर भगवान का प्रसाद बनाऊंगी ऐसी मननत मांगी थी तो क्या करूँ? इसलिए कोई बात नहीं, आप फल भी दे सकते हैं फल चाहिए, ये लो जाओ अरे भुखना जाओ जाओ, आज़ते पता नहीं कहां से मुझ उठाके तान देना है तो दो, ऐसी फालतू बाते मत करो अरोड़ा गड़ो मेरा दिमाग खरा मत करो उन्हें के दोश्टे रहे हैं, चलो देखा न, हर फालतू इंसान के ताने सुन करके भीक मांग रही है तुमारे लिए नमस्ते भाई साथ किसलिए, पेरी खुशी के लिए जब तु हॉस्पिटल में था, उस लड़की ने अपने गहने गिरवी रखके बचाया था तुझे कितना त्याग किया उसने मत कर यार, यह लीजे माजी अमाल, मेरे बचने की तो कोई उमीद ही नहीं थी मेरे इतने सारे दुश्मन, कॉन कब आकर मुझे कब मार डाले मुझे कुछ पता नहीं था मुझसे लड़की की जिंदगी बरबादना हो, इसलिए मैं शादी के लिए मना कर रहा था इतना कुछ हो गया फिर भी मैं जिंदा हूँ मतलब मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है मेरी माँ का अशिरवाद, गीता का प्यार मेरा इंतजार कर रहा है वही मेरी माँ की बहु बनेगी बड़े गर के बच्चे पहनते है ना, वो अला पैंट चाहिए दीदी, पैंट नहीं, जीन्स बोलो जीन्स चाहिए? ए कृष्णा, इन्हें जीन्स पैंट दिखाओ, ओके सार, नमस्ते जीन्स पैंट आप पहनेंगी या, वो पहनेंगी अरे तू पागल हो गया है क्या, जीन्स पैंट पहनने की क्या हमारी उम्र है क्या हुआ माजी? हम लोग क्या इस उम्र में पैंट पहनेंगे, मैं अपने बेटे के लिए लेने आई हूँ अपने बेटे का हिप साइज बताईए हिप साइज? वो क्या होता है? मतलब गोला, हाँ? भाई, गाहों वाले लगते हैं अब पैंट पैंदे पर ढेला नहीं होना चाहिए ना, इसलिए कमर की माप बताईए कमर का नाम? मैं तो पता नहीं है भाईया, तो पोज की आया? पता नहीं, वो कैसे बता सकते हैं, अच्छा आपका बेटा दिखता कैसा है? शेर, शेर जैसा दिखता है, उसका नाम सिंग्या है काँ जा रहा है तू? भाई, दो कब चाई पीके आता हूँ, छोड़ तो भाई अब चुप-चप खड़े रहा माजी, हमारे शोरूम में, शेर और चीते के लिए कपड़े नहीं मिलते मेरे कहने का मतलब है, किसी और को दिखा कर आप बताईए कि मेरा बेटा ऐसा दिखता है वो क्या है कि दुबला है, लंबा है, बोटा है, पतला है, या फिर मेरी तरह है या फिर मेरे तरह स्मार्ट देखता हूं एचो ऐसा लग रहा है कोई मुर्गी कितने दिनों से बीमार है मेरा बेटा कोई भी उसकी तरह नहीं है वो देखो वो जो है ना फोटो में ऐसा ही लगता है मेरा बेटा बाई तो मिनट में आता हूं बहुत जोर से लगिया बहुत जोर बाई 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 ना जाएगी हमारे सिंगा और उसकी खुबशूर्ती में कोई मेल ही निखा रहा है वो तो घर गर जाकर फिनाइल बेचने वाला दिखता है आप लोग वहाँ पर छुपकर क्या कर रहे हूं कुछ नहीं मार जी वह आपके बेटे के नहीं पैंट ढूल रहे थे आओ 32,34,36 एक काम करो सारे साइस के तीन-तीन पैंट दे दो जो भी सही होगा वो रखकर बाकी सारे वापस कर दूंगी अरे वावावावावावा क्या आइडिया है माता जी मैं तो आपको कुछ और ही समझ रहा था वो मैं निकला देखकूप मुझे रखा आप ऐसे ही सोच रहे होंगे इसके साथ न एक एक शेर्ट भी देना कैसी शार्ट रंग भी रंगा वाला देना पहले गा तो हीरो की तरह दिखना चाहिए एक से एक से कलर दूंगा मैं राम अभी दिखाता हो दीदी वहाँ चलते हैं वहाँ पर चश्मा भी मिलेगा हाँ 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 टॉप लग रहा है तू मेरी नजर न लग जाए तुझे मेरा बेटा मा सच बताओ मुझे देखके गली के कुट्थे भॉकेंगे तो नहीं न अच्छा तो दिख रहा है नहीं सच बताओ मैं अच्छा तो दिख रहा हूं न अरे सुन्दर दिख रहा है ठीक है ओके ए रुक जा रुक जा यह रख लें हाँ कीता को उसकी पसंदीदा जगे पर ले जाना और तुम दोनों हरमार मोटल जाकर पिरियानी भी खा लेना चीक है ठीक है ओके ओके और सुरी यही बहू को ज्यादा दूप में मत गुमाना जल्दी से घर लेके आना अभी से इतनी फिक्र ले आता हूं अरे मेरा बेटा कितना संदर लग रहा है भाई एक पानी पुरी तीखा देना क्या हो गए तेरे को मेंड़क निगले हुए साप की तरह मुझ फुला के बैठा है मेरी आंटी ने मार दिया यार हां क्यूं वहां ऐसा हुआ कि ए चालनी यहां तो आओ वाशिंग मशिंग में यहां में कपड़े धोने हैं अरे कल ही तो डाला था ना जी आज भी डालते हैं। आहि मुझे भी काम है रात में डालते हैं रात में मशीन की आवाज बहुत आएगी है भी दो डालते हैं अवाज ओहो बहुत जिद्धी हो आप, कमर में दर्ध है फिर भी नहीं मानते अरे आप आप आज आओ ना दूसरों के घरों में हफते में पंदरा दिन में एक बार धोते हैं आपका दोस का काम है, चीके आप चलो मैं आती हूँ मान गई मेरी रानी, मान गई मेरी रानी, अब धोने में मज़ा आएगा कपड़े धोने में मज़ा आएगा और बात में? कपड़े धोने के बाद मेरे अंकल को ठक्क्या आना चाहिए ना लेकिन वो तो फ्रेश हो के आते हैं, बहुत खुश हो के आते हैं, गुन-गुनाते हुए अच्छा अंकल, आइरन की हुए कपड़े को मरोड के वाशिंग मशीन में डाल रहे हो, तुम्हें क्या दिमाग नहीं है? मेरी मशीन, मेरे कपड़े, तुझे को तकलिफ हो रही? अरे सुनो आंटी, अंकल को तु दिमाग नहीं है, तुम्हें भी दिमाग नहीं है क्या? अगर धोई हुए कपड़े बार बार धोएंगे, तो कपड़े खराब हो जाएंगे ना? पैसा लगाने वाला मैं हूँ, वाशिंग मशीन मेरी है, ओ, वाशिंग मशीन आपकी है, लेकिन बिल्टो मैं भरता हूँ ना? आज से आपके वाशिंग मशीन में कपड़े मैं भी डैलूँगा, अरे तुम लोग हस क्यों ने हो यार? अरे मेरे यार, तु तो बिना काटे की घडी की तरहा है, तेरी आंटे में तेरे को क्यों मारा पता है क्या? सब कुछ मेरे को ही बताना पड़ेगा, इधर आएंगा, अइसा क्या है? मेरे अंकल इतने बड़े खिलाडी है, और ने तो क्या है? आ तो मैं भी उस खेल को एक ब बाई, उसको याद करके इच गाड लगा रहे हो, उससे देख लोगे तो बरना लगाना पड़ेगा, ज़रा देख तो उधर यार, यह कैसे हो गया, तु ज़िजा इससे यह हीरो कैसे बन गया, यार जिस्टी शक पहरिक है, और उनकों से चश्मा बहुत मस्त लग रहा है ना भारत हाई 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 हाई, क्या बात है सिंगा, गाड़ी भी चमक रही और तू भी चमक रहा है, तेरा तो हुल्या ही चेंज यूगे यार मेरी मा ने दिलवाया है, गिता को पुरा गाव घुमाने को काया है, और साथ में पाथ सो रुपे दिये हैं मुझे अरे यार, इसकी मा तो बहुत अच्छी है, लड़की पटाने के लिए पैसे कपड़े सब देती है, उपर से उसको किसी ओडल में गुमाने के लिए भी बोला है गेट आप कैसे हैं? सूपर लग रहे है! थैंक्स ब्रू! इंगलिस बोल रहा है! इंगलिस नहीं यार, इंगलिश! जैसे लव हो जाता है, भीतर से इंगलिश अपने आप बहर आ जाती है लवालूआ लवालूआ नहीं यार! यह इतना खुश क्यों है यार इस खुशी का कारण है यार क्या कारण? उस दिन तुने लेटर देने के लिए नहीं कहा हो था तो आज गीता मिलती थी क्या मैं तो अपने लिए पटाना चाहता था मुझे क्या पता इससे पट जाएगी यार तेरी इस मदद के लिए हमारी शादी में तुझे दो आदमियों का खाना खिलाऊंगा अच्छा हुआज किस से सजाने के लिए नहीं बुलाया वो देख तेरी गीता आगे माई लाव माई लाव अच्छा रोमांस कोई नहीं कर सकता वो देखो तुमारी गीता आँखों से बुला देख जाओ माई लो अगेंड ओके एगी कैसा लग रहा हो पता नहीं कुछ अजीब लग रहे हो अच्छा नहीं लग रहा हो सुपर लग रहे हो तो मेरी माने दिलाया अच्छा सासू मा बाई ए भरत मेरी मा को सासू मा कहा उसने सुन लिया बाई, सुन लिया वो गुलाब जामुन की तरह इतनी मिच्छी बाते करती है सुनकर बहुत खुशी होती है अरे अरे जिंगा, तु तो कभी बन गया यार तुने पहला लेबल पॉस्ट क्लास में पास किया है नेक्स्ट लेवल में जिला टॉप करेगा नेक्स्ट लेवल Yeah realidad को इंप्रेज कर गें कमप्रेज करोगे तो तेरा प्यार पंका क्या करना होगा एक काम कर, तू उस green गीफट दे गीफट? गीफट ऐसा होना चाहिए कि गीटा nor दे्खकर शोख हो जाए अब तो विज़ी का करणटी देना होगा ज़ादा बूना तो अब तो उन दोनों को अलग करने की सोच रहा या फैवे कॉल से चिपकाने की सोच रहा अरे यार मैंने जो प्लानिंग किये हैं कोई ऐसी वैसी प्लानिंग नहीं है तमझा पिंगा के अंदर दिभाग बहुत कम ह वो जो भी गिफ्ट देगा आड़ाई टेड़ाई होगा गीता उस गिफ्ट को देखकर राज हो जाएगी और उसे रिजेक्ट कर देगी और फिर दोनों का प्यार कैंडी क्रस हो जाएगा उसके बाद हम लोगों का रास्ता खुल जाएगा फिर भागेगे या हाई गी पेर क्यों हुई वाच नहीं है इसले लेट हो गया मेरे दोस्त कह रहे थे कि लव करने वाली लड़की को गिफ्ट दूंगा तो अच्छा रहेगा और पता नहीं जो गिफ्ट महल आया हूँ तुम्हें पसंद आएगा भी किने मुझे तो तुम ही पसंद हो गिफ् दिखाई नहीं दे रहा है आँखे बंद करके हाथ आगे करो नप्रीज याद यह लगता है इम्रान अश्मी का फेन है किकने जित्ती हो तुम्हें लगता है यह सर्टिफिकट का फिल्म दिखा रहा है उसे तुझे तो वही पसंद है ना अब देखो मैंने बहुत सोचा कि तुम्हारी पसंद का क्या गिफ् लूँ तब मेरी माने कहां मंगल सुत्र देना चाहिए वो इसलिए कि मेरी शादी के लिए मेरी माने कोई भी मनत नहीं छोड़ी कोई भी मंदिर नहीं छोड़ा इसलिए मंगल सुत्र दे रहा हूँ मेरी मा की खुश्याप तुमारे हाथों में और थोड़े दिनों में तुमसे शादी करूँगा तुम्हें पसंद आये की नहीं पढ़ा लिखा इंसान काट देता है पैसे वाला इंसान अंगूठी देता है सिर्फ दिन वाला इंसानी मंगल सुत्र दे सकता है एक औरत अपनी जीवन में अपनी फ्रेवी से इससे ज़ादा और क्या मांग सकती है तुम मुझे इतना अनूल गिफ्ट दे कर पोच रहे होगी पसंद आया या नहीं मेरे हीरो हो तुम बस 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 सिंगा तुझे कोई लड़की मिल गई तो खुल देवी के दर्शन के लिए जाओंगी ऐसी मैंने मनत मांगी थी कोई बात नहीं कल चलते हैं गीता भी आती तो अच्छा रहता ठीक है बुला लो उसे वो ज़रूर आएगी बड़े घर की बेटी है फिर भी कोई घमन नहीं है दिदी आज कल ऐसी लड़किया में ती ही कहा है आखिर पसंद किसकी है मेरे बेटे की बली काफी है ना अज तो मैं बली दूँगा बली देने के लिए इस बेटे को क्यों लेके आए हो तुम अरे बोलो तो मैं बली दूँ अरे भाई बली देना है बिर्यानी खाने का काम नहीं है वो अगर ढंग से बली नहीं दी गई न तो देवी नाराध हो जाएंगी बाई साब अगर हमारे सिंगा ने मारा ना तो एक ही बार में दो टुकड़े सर कटके अलाग आपको बकरा काटना भी आता है इंसान काटने वाले को बकरा काटना नहीं आएगा क्या चाहे बक्रा हो या इंसान उसे काटने के लिए आज के बाद ये हाथ हत्यार नहीं उठाएगा मुझे मेरी मा के कसम है तुम भली दोगे क्या? आभी आता हूँ कर दोगे में डालने के लिए टेल खतम हो गया है दीदी हाँ क्या सिंगा दीए में टेल खतम हो गया है बेटा अरे इसी मैं भी डाल के आजाओ क्या अरे कुछ नहीं वह तेल चलिया हमेशा फाल्तो की बात करता है झो लेकर वापस जल्दी मंदीर चलते हैं चलता है थे थे अमोल खाने दे पीचारे को ले थू भी खा दे यह थे अमोल जाने दे उसे चल खाने की प्लेट लेके चलत गिंगरा है ये ठीक है ना चाय प्रेकर चले गया हां दो चाय दो भाई काम दल्वी से खतम करना है या या जाने दे छोड़िया है सिंगा अमोल चल अब यहां से चपते हैं आज के बाद ये हाथ हत्यार नहीं उठाएगा मेरी मा के कसम है चल भाग अमोल में हरो दो इना है तो दर्जार में दर्जाता है बाओ वग वह हुट . . . . . . . सब्सक्राइब करें दो अ नहीं उस दिन तो अब एक मिनाट अब एक मिनाटी हलो माई सिंगा आथ फिर से बच कर नेकल गया क्या बख रहा है तू अरे आप इतना घबरा क्यों रहे हैं और आप इनके पीछे क्यों भाग रहे हैं सबसे फ़ले मंदिर कॉन पहुचेगा तुने चेलेंज किया था ना सिंगा तु जीत किया यार यह कैसा खेला बच्चों की तरह चली आईए पंड़ी जी मेरी बहु और बेटे को अशिर्वाद दीजी जी अशिर्वाद दीजी मा आगया होना क्यों बेटा आगया होना मा बताता हूं गंगा मा भी आओ आज़ा आप दुनों ही हमारे लिए भगवान हो सख्या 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 उसके पैर में चोट लगिया और उसमें से खून आ रहा है ये सब कैसे हुआ सच सच बता वो तो बदला लेने की सोची तो इसलिए मैं कह रही हूं कि जाकर उनसे माफ ही मांग लूगी आपके बेटे के जो दुश्मन है वो सब माफ करने वाले नहीं है जान लेने वाले है माजी मुझे डरा मत मैं किसी भी तरह उन्हें समझा बुझा कर माफी मांग लूगी कौन है वो लोग बता देना आप महोस्तों जरगाले एए कई आप मुझे हलके में तो नहीं ले रही है हाथ लगाना तो दूर कोई गूरे का तो आखे निकल के गोट या कहलता हूं मैं माता जी आख से कहलने का शौक है मुझे शेर को डराने वाला बबर शेर हूं मैं चल निकल ए फेको चान उस दिन सिंगा ने तेरे सर की चटनी बनाई थी भूल गया क्या मोह बंद कर अपना उस दिन सर पे बोटल पड़ी थी और बोल रहते एक्सिदेंट लोग अरे मेरी माँ आपके बेटे ने बोटल से मार के भी मेरी इतनी बेज़ती नहीं की यहां के आपने मेरी इज़त की वार्ट लगा दी अरे आपको मैंने माप कर दिया आप जाओ माजी जाओ जाओ माजी जरा एक मेर तुको जया करके इस बात को बाहर कहीं भी मत बताना माजी मेरी यह इमेज जहने जी जाए की माजी यह गिरे हुए लोग है चलिए तुझे तो मैं बात में देखूंगा लेजी चलती हुझा तो उसे माफ करती चीगा अगर तुम्हाला बेटा मेरे सामने कभी आया ना तो उसे जिंदा नहीं छोड़ूँगा नहीं ऐसा दोबारा नहीं जाए यह लोगते सिंगा की आवाज से मर जाते हैं चलिए कर दो कर दो मां तुम कहां चली गए थी वो मैं पंडेची के पास तेरी शादी का मुहरत निकलवाने कई अब इतनी भी जल्दी क्या है तुम ऐसे चिलाओगे इसलिए नहीं बताया था मैंने खाना खा लिया क्या मां कहीं भी जाना हो तो मुझे बता के जाओ बहुत डर लगता है मुझे क्यों बेटा मेरी इतनी जिंदा क्यों करता है तुझे चोड़कर मैं कहां जाओंगी क्या है यह लक्षमी माने टिफिन देनी के लिए कहा है टिफिन मा सुबह से कहां गई यह कुछ पता भी नहीं है अच्छा मा कुछ बता के गई है मुझे नहीं पता चीक है अंदर जाके रख दो कहां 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 मा कहां है अरस इंगा भड़कर मारा था उनसे वाफी मांगने का थी महा लेकर घ्र मां को उनकूंड इंगने के लिए क्यों लिखेल घ्र से काबो तो है तुम्हारे इतिये दुश्मन है किसे तुम्हें थे मार दिया तो इसी बात से डल रही थी मा मा कहा है अबी हो रुद्रा के घर जाने वालियी थी वही रुद्रा भैया का घळ है वही रुद्रा भैया का है वो वाइट टीसेट में जो बैडमिंटन खेल ले ना वही है उसमें किसी ने तो मार्केट में खून किया था यह तो बहुत बड़ा गुंड़ा है दीदी अग्वान मेरी परीक्षा ले रहे हैं इसकी घर में क्यों आ गए हम जाले जाले रूद्रा भाया कौन हो तुम? मैं ना सिंगा सिंगा की मा हो तुम? आँ इसे पहले कि मेरा तिमाग खराब हो जाए निकल जाओ चलो जाओ ऐसा नहीं है भाया के बाद ही इससे पहले कि मेरी आँखोंके सामने से तुम लोग दूर हो जाओ मैं मैं मानती हूँ भाया उसने जो किया वो बहुत गलत किया बहुत गलत किया उसने, उसे लाकर आपके कदमों में डाल दूँगी मैं, उसे जितना मारना है आप मारियेगा, आपका गुसा ठंडा होने तक मारियेगा, लेकिन भाईया, मेरा बेटा धीरे धीरे एक सुधरने की कोशिच कर रहा है, भाईया, मेरे बेटे को कुछ भी मत करन मेरे बेटा है, उसकी तरफ से मैं आपसे माफी मागती हूँ, उसे भाफ कर दो, भाईया, चंडाल के सामने आकर चंदा मामा की कहानी सुना रही है, इस शरीर पर जो जखम लगा है, उसे में नहीं भूल सकता, मेरे नंदर च्वाला मुखी धधक रही है, भाई, क्या है, सि छेर तो शिकारी के पास खुदी आ गया, ठकड़ कर लगा उसे अब इसके ही सामने उसके तुकड़े तुकड़े करके खात्म करदूगा, भाएसे, पूब क्या देख रहा है, ढयाता यवज नहीं, नहीं नहीं, लोगा, पूब कै जाता क्यों नहीं भीज़एक जाँ, आर तुम लोगो दर जाओ चलो रहे तुम लोगो दर जाओ हाँ चुद्रा भाया मैं पैर पकड़कर आपसे माफी मांगती हूँ मेरा मेटा अभी अभी चादी के लिए राजी हुआ है उसे खुछ पतर देखा ठीक है काम करता हूँ तेरे बेटे का सिर काट के मैं उसी चौराहे पर लटका देता हूँ आकर देख रहे ना कहा है मेरी माबता अब तक मेरे भाई ने तेरी माँ को तब का दिया होगा कहा है फगाज दूलाज– ये घखियों स्वांग। ठारस जूगलाज करय कर दूने वह हो अ कर दो कर दो कर द दो मैंने कसम खाय थी कि मैं आत्थिार नहीं उठाऊंगा लेकिन तुमने मजपुर कर दिया मुझा अ, लेकिन नहीं जुमने कर दोछ ाइ uh युपूँआए युष To भाओ único है अगृ है कि इसे जिल्दा शोड़ा है अगर इसे जिल्zneत चुड़ा यह हमारे सिंगा को अरे आरे बातर सिंगा को मार ना लहां में चुड़ा डीदी उसे मार ना होगा इसे जिल्दा बचौड़ा डीदी ज chess करो डीदी कि या रही हो कि छोड़ना मत इसे कुछ करो दीदि कुछ करो अरे रुख यहां यह लेगिया हूं लब मोट दीदि चलने से इसको आज नहीं छोड़ेंगे इसको बेल्कुल नहीं छोड़ेंगे दीदि प्रो पंतो इसे, अप्रश एकों नहीं जटालें गई है, बोट चताया है इसने सकको, वह सब्रहा, वह सब्रहा, पहला, जी पिराओ अपार शींगा, अबारे सिंगा को माद ढालेगा तु इसे छोड़ोगी तो तेरे बेटे को मार डालेगा यह दिदी, मार डालो इसे, जांच मार दो में खहती हूं, मार दो इसको, इस आक्षस को आज खतब गरना होगा इसे, जांच मार डालो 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 इसे, जांच मार हुआ हुआ टतनाёт लाह सुझता हुआ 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 हुआ